और इस TRACTOR से ये निकल तो जाना चाहिए। ओ रुको रुको, थोड़ा तेज़ स्पीड में लाके फिर धक्का मारते हैं। और एक बार TRACTOR की हालत क्या हो गई है, इतना ज़्यादा गंदा हो गया है। मतलब जो पीछे घास कट रही है वो हैंड टू हैंड उठ भी रही है। तो एक बार में दो दो काम हो जाते हैं। Welcome है FARMING SIMULATOR की एक और नई वीडियो में। और अभी पिछली वीडियो के बाद मैंने FARM पे काफ़ी सारे चेंजेस कर दिए हैं, मतलब काफ़ी सारी मैंने यहाँ पे चीज़ें नई लगा दी हैं। एक तो सबसे पहले मैंने ये गेट ही लगा दिया है और ये बाहर बाउंड्री कर दिया है। और यहाँ पहले जो मैंने वुडन बाउंड्री की हुई थी वो मैंने हटा दिया है और यहाँ पे प्रॉपर बाउंड्री कर दिया है। बाकी यहाँ पे अपना ये DOG घूम रहा है तो यहाँ पे घास भी काफ़ी बड़ी हो चुकी है। बाकी घास को काटने के लिए मैं एक नई मशीन ले आया हूँ और यहाँ पे मैंने ये फेंसिंग चेंज कर दिया है, तो ये प्रॉपर मैंने वुडन फेंसिंग लगा दिया है। पहले जो फेंसिंग थी वो भी वुड की थी, बट वो थोड़ी पुरानी वुड थी तो इतनी सही नहीं लग रही थी। और बाकी मैंने यहाँ पे ये लाइटें लगा दी हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ लगाई हैं। एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा ऊपर से भी दिखाता हूँ, तब समझ में आएगा कि मैंने क्या क्या चेंज किया है। तो अभी यहाँ पे दिखाता हूँ यहाँ पे कितने सारे चेंजेस हुए हैं। तो अभी जो सबसे बड़ा चेंज है वो तो है COW BARN का, कि मैंने यहाँ पे COW BARN बना दिया है, जिसके लिए मैं काफ़ी टाइम से कह रहा था। तो मैंने यहाँ पे एक COW BARN रेडी कर दिया है। और जो यहाँ पे पहले COW PASTURE था, मतलब जो छोटे वाला COW BARN मैंने बनाया हुआ था फेंसिंग करके, वो हटा दिया है। और बाकी जो PIG थे और शीप थी और हॉर्सेस थे उनके भी सब हटा दिए हैं, वो सारे मैंने सेल कर दिए हैं। और उनका मेरे को काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट मिल गया था, जिससे मैंने यहाँ पे COW BARN बना लिया। और अभी क्या है, अभी सारे एनिमल्स मैंने खुले में रखे हुए थे, तो मैंने सोचा पहले सारों को सेल करके एक प्रॉपर COW BARN बना देता हूँ, ताकि अपने जो एनिमल्स हैं वो बारिश से बच सके। और प्रॉपर जब एक बार ये वाला COW BARN स्टार्ट हो जाएगा, इससे प्रॉफिट आने लग जाएगा, तो जब पिक्स के लिए भी यहाँ प्रॉपर PIG BARN बना दूंगा, शीप्स के लिए प्रॉपर BARN बनेगा, तो प्रॉपर जब सब एनिमल्स के लिए BARN बन जाएगा तब मैं एनिमल्स को वापस खरीद के ले आऊँगा। बट अभी फिलहाल के लिए COWS को जो है प्रॉपर COW BARN सेटअप करना है, क्योंकि मैंने बना तो दिया है और ये पाँच COWS पहले से मेरे पास थी, तो ये प्रॉपर अभी सेटअप नहीं हुआ है। मतलब इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें मुझे करनी है, इसमें भी घास वगैरह ला के डालनी है इनके लिए। और बाकी मैंने ग्रीन हाउस यहाँ पे काफ़ी सारे बना दिए हैं। पहले सिर्फ ये दो ग्रीन हाउस थे और इन ग्रीन हाउस से काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। और ये ग्रीन हाउस काफ़ी सस्ते भी हैं। एक ग्रीन हाउस दस हज़ार यूरो कॉस्ट करता है और काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट देता है। तो मैंने यहाँ पे ग्यारह नए ग्रीन हाउस और बना दिए हैं। ये सारे ग्रीन हाउस अभी मैंने रेडी नहीं किया है, क्योंकि सब ग्रीन हाउस में पानी डालना था और अभी इन सब में पानी डाला था, बाकी इन तीन में भी डाला था, इन तीन का शायद खत्म हो गया पानी। तो अभी जैसे इनमें यहाँ पे कुछ भी अंदर प्लांटेशन वगैरह दिख नहीं रही, इधर दिख रही है। और इनमें पानी डालने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि अभी जो मेरे पास वाटर टैंकर है काफ़ी ज़्यादा छोटा है, इसमें सिर्फ सात हज़ार लीटर पानी आता है। और अभी क्या है, एक मैं सोच रहा हूँ बड़े वाला वाटर टैंकर लेके आऊँ, जिससे मैं एक बार में जो है काफ़ी सारे ग्रीन हाउसेस को पानी दे सकूँ। क्योंकि ग्रीन हाउस में मेनली सिर्फ हमें पानी ही सप्लाई करना है, बाकी उसके बाद हम चाहते हैं टमाटो, स्ट्रॉबेरी या फिर लेटस जो भी चाहे वहाँ से जो है ग्रो कर सकते हैं और डायरेक्टली सेल कर सकते हैं। और बाकी ये वाला TRACTOR मैंने नया परचेज किया है, ये है वोल्ट्रा जी वन टू फाइव। और इसमें जो आगे अटैचमेंट लगी हुई है ये घास काटने के लिए है, और जो पीछे अटैचमेंट लगी हुई है ये घास को नीचे से ज़मीन से पिक कर लेती है। तो ये सारे मैंने लीज पे लिए हैं, परचेज नहीं करेंगे क्योंकि परचेज करने में काफ़ी ज़्यादा महंगे थे, लीज में वो काफ़ी ज़्यादा सस्ते मिल गए।
और इसका मैंने कलर वगैरह सब ये चेंज किया है, मतलब ये कलर इसमें यहाँ पे चूज़ करने की ऑप्शन आ रही थी, तो ये वाला कलर मैंने चूज़ किया है। तो ये वाला TRACTOR काफ़ी ज़्यादा सही है, इससे घास काटने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो गई है। और मैंने जो है अपने यहाँ पे पूरे जितना भी अपना FARM था उसमें पीछे ही बाउंड्री कर ली है। और तो बाउंड्री कर ली तो जो अंदर का एरिया यहाँ पे घास काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो रही थी, तो ये सारी घास काटनी थी। जैसे ये वाली घास है, ये वाली मैंने इस TRACTOR से ही काटी है। और बाकी एक बार पीछे का भी दिखाता हूँ, तो पीछे भी जो है मैंने एक गेट लगा दिया है। मतलब जब यहाँ पे अपना FARM और बड़ा हो जाएगा तो कुछ अपने इक्विपमेंट्स को यहाँ से डायरेक्टली मैं रोड से लाके यहाँ पे ला सकता हूँ। तो ये वाला गेट मैंने यहाँ पे एक बना दिया है और यहाँ पे प्रॉपर बाउंड्री कर दिया है, जहाँ तक अपना KHET है वहाँ तक बाउंड्री कर दिया है, इधर भी बाउंड्री कर दिया है। और ये गेट जो है काफ़ी ज़्यादा सही है यहाँ पे, तो यहाँ से जो अपनी TRACTOR वगैरह या छोटी मशीन वगैरह वो यहाँ से आ सकती हैं, या फिर यहाँ से मेरे को ट्रक वगैरह ले जाने होंगे बाद में यहाँ से कुछ अपना सामान लोड करके बाहर मार्केट में सेल करके आने के लिए। तो यहाँ से एक सेपरेट एंट्री मैंने बना दी है पीछे से जो है अपने खेतों के लिए। और तो अभी क्या है, इसको तो गेट को तो लगा देते हैं यहाँ पे। और ये गेट काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है देखने में। और बाकी इस वाले KHET में पहले ज्वार बो रखी थी, तो वो ज्वार तो जो है मैंने पूरी हार्वेस्ट कर ली थी, जिसके लिए मैंने लास्ट वीडियो में कमेंट में पूछा भी था कि कहाँ कहाँ पे ज्वार बोई जाती है उसके बताने के लिए, और उसके लिए काफ़ी अच्छी खासी कमेंट आई और ज़्यादातर सबने यही बताया कि उन सबके यहाँ पे ज्वार ही बोला जाता है। तो बाकी इस वाले TRACTOR से मैं इसको भी कल्टीवेट कर रहा हूँ ताकि मैं यहाँ पे वीट लगा सकूँ। तो एक बार मैं इस TRACTOR से जो है इसको यहाँ पे वर्कर को लगा देता हूँ। तो ये वर्कर को यहाँ पे असाइन कर देते हैं। अभी बाकी क्योंकि ये वाला KHET रह रहा है, क्योंकि ज्वार जब HARVESTER से काटी है तो ऊपर ऊपर का तो काट लिया है, नीचे का रह गया है, तो अभी इसे TRACTOR से भी कल्टीवेट होगा तो ये प्रॉपर पूरा साफ हो जाएगा। तो बाकी ये साफ़ करता है यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे जो है SEEDER ला के वीट लगाना शुरू कर देंगे। और बाकी ये घास अभी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो रही है, तो इस वाली घास को अभी काट लेते हैं एक बार। तो ये अपना नया वाला TRACTOR जिसमें मैंने घास काटने के लिए सारे अटैचमेंट लगा रखे हैं, तो एक बार इसको नीचे कर लेते हैं, स्टार्ट भी कर देते हैं। और पीछे जो अटैचमेंट लगी हुई है उसको भी मैं ज़रा नीचे करके स्टार्ट कर देता हूँ, तो वो भी स्टार्ट हो गया। और बाकी अभी यहीं से जो घास काटना शुरू करते हैं, क्योंकि घास काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है पूरे FARM पे जगह जगह, तो सारी घास ही काटनी है। तो ये यहाँ पे घास काटनी इसने शुरू कर दिया है और पीछे भरनी भी शुरू कर दिया है। तो हैंड टू हैंड घास कटती भी रहती है और पीछे भरती भी रहती है। बाकी इससे घास काटने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो रही है, क्योंकि पहले जो मशीन थी वो मैनुअल वाली थी, तो उसको पैदल पैदल लेके घास काटने के लिए चलना पड़ता था, उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता था। और अभी जो है KHET के साथ वाली घास को पूरा साफ कर लेता है। तो इस मशीन का एक और फ़ायदा है कि इसमें जो पीछे घास इकट्ठी हो रही है उसको मैं डायरेक्टली अपनी COWS को डाल सकता हूँ। तो मैं जैसे पीछे घास इकट्ठी हुई है, यहाँ पे घास पीछे आने लगी है, तो अब मैं इसको सीधा ले जाके अपने COW BARN के अंदर अनलोड कर दूंगा, तो ये वाली घास जो है अपनी COWS खा सकती है। कभी घास तो बिल्कुल सही तरीके से काटी जा रही है, तो पीछे जो है गंदगी भी नहीं बच रही, मतलब जो पीछे घास कट रही है वो हैंड टू हैंड उठ भी रही है। तो एक बार में दो दो काम हो जाते हैं। तो अभी इसमें पीछे काफ़ी सारी घास इकट्ठी हो चुकी है और फटाफट से मैं घास काटते हुए यहाँ तक पहुंच गया। तो ये मशीन घास बिल्कुल सही तरीके से काट रही है। और बाकी मैं यहाँ पे अपने CHICKEN कूप में कुछ मुर्गे मुर्गियाँ और ले आया हूँ, तो भी काफ़ी सारे हो गया है। टोटल नंबर एक बार देख लेते हैं टोटल नंबर कितना हो गया है, क्योंकि मैंने कुछ पहले परचेज किए थे और कुछ बाद में परचेज किए थे। तो टोटल मुर्गे मुर्गे मिला के अपने CHICKEN कूप के अंदर वन एटी है अभी और कैपेसिटी थ्री सिक्सटी की है, तो अभी काफ़ी सारे और भी ले सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा सस्ते आते हैं, मतलब पाँच पाँच यूरो में मिल जाते हैं, तो इसलिए मैंने काफ़ी सारे ले लिए थे। बाकी इनके फीडर में लास्ट टाइम मैंने शोरगुम डाल दिया था, तो शोरगुम से अभी काफ़ी सारा फुल भरा हुआ है, उन्हें शोरगुम ही चाहिए, तो इनके शोरगुम इनके लिए खाने के लिए सफिशियंट है। तो ये तो फुल है, इसमें तो काफ़ी टाइम तक कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। और बाकी जो है इन्होंने अभी यहाँ पे एक्स, अभी तो नए एक्स तो नहीं दिए हैं, ये तो पहले से थे। अब बाकी एक्स देखते हैं और कितने देते हैं, क्योंकि अब तो काफ़ी सारी मुर्गियाँ हो गई हैं, एक्स काफ़ी ज़्यादा देने चाहिए। और बाकी अभी COWS को देख लेते हैं, तो COWS का प्रॉपर बड़े वाला COW BARN लग चुका है। तो अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं और COWS परचेज कर लूँ, क्योंकि अब COWS का मिल्क बड़े लेवल पे चाहिए होगा, क्योंकि इसके बाद मैं अब डेयरी लगाने वाला हूँ। तो मैं डेयरी दिखा देता हूँ। तो डेयरी जो है यहाँ पे प्रोडक्शन में है, तो ये डेयरी डेयरी मुझे सत्तर हज़ार यूरो कॉस्ट करने वाली है। मैं सोच रहा हूँ कि अभी जो है पहले काफ़ी सारे COWS परचेज कर लेते हैं, और COWS परचेज करने के बाद जब काफ़ी सारा दूध आएगा तो जब डेयरी लगा लेते हैं, क्योंकि डेयरी से जो है बटर चॉकलेट वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें मैं रेडी कर सकता हूँ, और उन्हें फिर जो है मैं मार्केट में सेल कर सकता हूँ, या फिर अपनी किसी और चीज़ में काम ले सकता हूँ। मतलब जैसे मैं बाद में बेकरी लगाऊंगा तो जो डेयरी से प्रोडक्ट निकलेंगे वो बेकरी में यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि मैंने लास्ट टाइम देख लिया, लास्ट टाइम जो मैंने ग्रेप्स यहाँ से हार्वेस्ट किए थे और ग्रेप हार्वेस्ट करके मैं सेल करके आया तो काफ़ी कम रेट मिला था। वहीं अगर अपनी खुद की प्रोडक्शन होती, मतलब खुद की ग्रेप प्रोसेसिंग यूनिट होती, तो रेजन्स काफ़ी महंगे बिकते। तो मैं सोचा कि अपने FARM पे जो भी मैं रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करूँगा, मतलब जैसे COW से मिल्क प्रोड्यूस करेंगे या फिर शीप से जो है वुल प्रोड्यूस करेंगे, और या फिर जो है अपने ग्रेप्स वगैरह आएंगे, या फिर जो भी फसल यहाँ पे लगाएंगे उसको डायरेक्टली सेल नहीं करेंगे, उससे पहले प्रोडक्ट तैयार करेंगे, प्रोसेसिंग यूनिट लगा के उसके बाद सेल करेंगे, तो काफ़ी महंगे रेट में मिलेगा। तो सेल करने के लिए मैं अपनी सुपर मार्केट भी खोल सकता हूँ, जहाँ पे कस्टमर डायरेक्टली जो है ले सकते हैं, जिससे काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। तो अभी क्या है, अभी पहले आज COW BARN में जो है मैं और COWS ले लेता हूँ, उसके बाद जो है काफ़ी सारा जब मिल्क की प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगी तो जो है नेक्स्ट वीडियो में फिर डेयरी लगा लेंगे, उस डेयरी से जो है काफ़ी सारी चीज़ें प्रोड्यूस करेंगे। तो अभी पहले और COWS परचेज कर लेते हैं। तो COWS परचेज करने के लिए यहाँ देखते हैं। और बाकी अभी होलस्टीन जो है ये काफ़ी ज़्यादा मिल्क देती है, तो इसलिए मैंने अभी मेरे पास पाँच होलस्टीन है यहाँ पे, पाँच है। तो अभी होलस्टीन तो है काफ़ी सारी, तो मैं सोच रहा हूँ अभी सारी मिक्स करके ले लें। और अपने जो है इस वाले COW BARN कैपेसिटी फोर्टी फाइव की है, तो अभी पाँच ही है। और बाकी अभी सस्ते वाली COWS लेते हैं, तो कि ये भी छोटी COWS हैं तो इनको अभी मिल्क देने में थोड़ा टाइम लगेगा। और ये वाली बड़ी COWS हैं तो ये, तो ये मिल्क देने के लिए रेडी है, बट ये काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है। ये दो सौ यूरो की है और ये ग्यारह सौ यूरो की है। तो एक काम करते हैं, अभी छोटी छोटी COWS ले लेते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सस्ती पड़ेंगी और जब ये बड़ी हो जाएंगी तो काफ़ी अच्छा खासा प्रोडक्शन हो जाएगा। या फिर इन्हें बड़ा होने में वैसे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। एक काम करते हैं, कुछ छोटी ले लेते हैं, कुछ बड़ी ले लेते हैं। जैसे ये वाली कर लेता हूँ, ये वाली ले लेते हैं पाँच। बट एक चीज़ है कि इनकी ना ट्रांसपोर्टेशन की फ़ीस ना काफ़ी ज़्यादा लग रही है। तो ये तो मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं खुद जाके इनको जो है वहाँ से लेके आ सकता हूँ, तो अपनी ट्रांसपोर्टेशन की फ़ीस काफ़ी बच जाएगी। बट ये है कि इनके ट्रांसपोर्टेशन के लिए मुझे ट्रेलर खरीदना पड़ेगा। एक बार ट्रेलर की कॉस्ट देख लेते हैं, ट्रेलर कितने का पड़ रहा है। तो ये वाला ट्रेलर मेरे को सही लग रहा है। इस वाले ट्रेलर में मैं बारह COWS ला सकता हूँ, या फिर थर्टी सिक्स में पिक्स ला सकता हूँ, या फिर थर्टी एट शीप्स ला सकता हूँ एक बार में। तो ट्रेलर काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, और वैसे तो ये अस्सी हज़ार यूरो का है, बट ये लीज पे काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ने वाला है। तो लीज पे ये सिर्फ चार हज़ार अस्सी यूरो का कॉस्ट करेगा। तो इस ट्रेलर को ले ही लेते हैं, क्योंकि एनिमल्स तो अब काफ़ी सारे लेके आने ही हैं और उनके ट्रांसपोर्टेशन फीस इतनी ज़्यादा लगती है, तो इससे बेटर है कि मैं ये ट्रेलर ले लूँ। और ये ट्रेलर तो अपने काम आता ही रहेगा, तो ये वाला ट्रेलर ले लेते हैं। और बाकी इसको अटैच करने के लिए मेरे को एक ट्रक चाहिए होगा, क्योंकि ये ट्रक में ही अटैच होगा। तो एक ट्रक भी देख लेते हैं, और ट्रक अभी कौन कौन से अवेलेबल है देख लेते हैं। और ये अपना पहला ट्रक होगा, तो ये यहाँ पे मैन वाला ट्रक है ये। तो ट्रक की कीमत तो ऑलमोस्ट सेम रेंज में ही है सबकी। और वैसे ये वाला देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है, तो इस वाले को देख लेते हैं एक बार। और बाकी इसमें डिज़ाइन भी काफ़ी सारे हैं। एक तो ये वाला डिज़ाइन है, एक ये वाला है, एक ये है, चार डिज़ाइन है। तो ये पहले वाले ठीक लग रहा है। बाकी इसके रिम्स का कलर चेंज कर सकते हैं। तो रिम का कलर कोई डार्क कलर लेते हैं। हाँ डार्क कलर ठीक लगेगा, या फिर ये ये वाला कलर, ये अच्छा लग रहा है, ये वाला कलर ले लेते हैं। और बाकी इसमें कुछ और तो नहीं है, बाकी इसको भी लीज पे ही करते हैं। तो ये लीज पे कॉस्ट करने वाला है five thousand six hundred ten euros, तो ये भी काफ़ी सस्ता ही है। तो बाकी इसके लिए मैं अभी एक बड़ा टैंकर भी ले लूँगा, जिससे मैं काफ़ी सारा पानी एक साथ ले जाके अपने ग्रीन हाउसेस को दे सकता हूँ। तो वो बड़े वाला टैंकर भी देख ही लेते हैं एक बार। तो अभी ये वाला टैंकर है मेरे पास जिसमें पानी लेके आता हूँ, इसकी कैपेसिटी सेवेंटी थ्री हंड्रेड लीटर है बस। और इस वाले की एट थाउजेंड लीटर है, इस वाले की थर्टी टू थाउजेंड लीटर है। तो मेरे ख्याल से सबसे बड़ा यही है। तो ये तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो इसमें जो है यहाँ पे मैं ट्रक से अटैच कर सकता हूँ और काफ़ी सारा पानी एक साथ आ सकता है। तो देखते हैं इसको बाद में लीज में लेंगे, क्योंकि अभी बैलेंस वैसे तो है लीज पे लेने लायक। तो एक काम करते हैं, इसको लीज पे ले ही लेते हैं। बाकी रिम का कलर तो इसका ठीक है, ये भी ठीक है, तो इसको भी लीज पे ले ही लेते हैं। तो ये कॉस्ट कर रहा है three thousand four hundred sixty eight euro, तो ये भी सस्ता ही है। बाकी इससे फ़ायदा ये होगा कि इससे जो है मैं जल्दी जल्दी अपने ग्रीन हाउसेस को पानी सप्लाई कर सकता हूँ, और ग्रीन हाउसेस में ज़्यादा पानी सप्लाई होगा तो ग्रीन हाउस जो है सही से जो है काम करेंगे, उससे काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। तो ये आ चुका है अपना ट्रक यहाँ पे, और ये ट्रक जो है वैसे इतना बड़ा भी नहीं है, मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा बड़ा होगा, बट ये तो छोटे साइज़ का ही है, ज़्यादा बड़ा लग नहीं रहा। और बाकी ये बड़ा है जो एनिमल ट्रांसपोर्टेशन के लिए है, ये तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। और एक बार इसका पीछे का ढक्कन खोल के देखते हैं, ढक्कन कहाँ से खुलेगा इसका, शायद ट्रक से अटैच होने के बाद ही खुलेगा, पर ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। और वाटर टैंकर देखते हैं, वाटर टैंकर कितना बड़ा है। और इस वाटर टैंकर से मैं एक बार RIVER में जाके इसको ट्राई कर सकता हूँ, क्योंकि RIVER से अगर इतना सारा पानी एक बार में ले लिया तो काफ़ी सही रहेगा, एक बार में ही बहुत सारा पानी आ जाएगा और रिस्क भी कम रहेगा, क्योंकि बार बार जाने में उसमें टैंकर डूबने का डर रहता है RIVER के अंदर। तो ये टैंकर, इस टैंकर को बाद में लेके जाऊँगा, पहले काम करता हूँ उस ट्रक से इस वाले ट्रेलर को अटैच कर लेता हूँ, ताकि ये पहले अपनी COWS को परचेस करके ला सके। वैसे तो ये मेरे को काफ़ी पावरफुल लग रहा है, साइज इसका नॉर्मल है, मतलब इतना बड़ा भी नहीं है, बट ठीक है, बट ये पावरफुल काफ़ी अच्छा खासा होगा। हाँ यहाँ पे हो गया अटैच ये, और ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया अब तो, मतलब ये ट्रेलर जोड़ने के बाद तो काफ़ी लेंथ दिया है, ठीक है, ये तो काफ़ी सही है ये। और इसमें दो साइलेंसर लगे हुए हैं। और एक बार इसका इंटीरियर भी देख लेते हैं, इंटीरियर भी इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो ये तो ठीक है, यहाँ पे साफ़ सुथरा भी और काफ़ी ज़्यादा सही है। तो मुझे अभी एनिमल्स परचेज करने के लिए, मतलब जैसे COW परचेज करनी है तो मुझे वहाँ शॉप पे इस ट्रक को लेके जाना पड़ेगा। तो एक बार शॉप पे चलते हैं। तो शॉप का रास्ता यहाँ से राइट से है, और अभी तो इसको मोड़ने के लिए भी देखना पड़ेगा, क्योंकि इसको मोड़ने में भी काफ़ी ज़्यादा, ये देखो वहाँ से ऐसे टच हो गया हल्का सा, अभी हल्का सा इसको पीछे करना पड़ेगा, क्योंकि इसको मुड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा जगह चाहिए, क्योंकि इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है।
तो अभी यहाँ से मेरे को लेना है लेफ़्ट, तो यहाँ से लेफ़्ट थोड़ा सा आगे करके लेते हैं क्योंकि ट्रक पीछे से काफ़ी ज़्यादा लंबा है, तो उसको मुड़ने के लिए काफ़ी जगह चाहिए होगी। और एक मिनट ज़रा शीशे में देख लूँ, ये पीछे का दिख रहा है। अब निकालते हैं आराम से, कहीं इसकी गाड़ी भिड़ जाए यहाँ से। चलो ठीक है, यहाँ से निकल गया। और यहाँ से मेरे को ना ये वाला पुल लेना है शायद, या आगे भी एक और पुल है यहाँ पे RIVER क्रॉस करने के लिए। नहीं, आगे वाला पुल तो काफ़ी दूर पड़ेगा, तो मेरे को यही वाला जो है पुल से जो है क्रॉस करना पड़ेगा RIVER को। ओ, मैं रॉन्ग साइड आ गया यहाँ पे। तो इस गाड़ी को थोड़ा सा बचा के चलते हैं क्योंकि यहाँ पे जो है राइट साइड चलते हैं। अपने यहाँ INDIA में क्या है, लेफ्ट साइड ड्राइव बहुत करते हैं, बट यहाँ पे जो है राइट साइड ड्राइव करते हैं और मैं लेफ्ट साइड ड्राइव किया जा रहा था। तो अब मुझे जो है यहाँ पे राइट वाली लाइन में चलना है। वो सामने मैंने लोकेशन मार्क कर रखी है, तो वहाँ पे जाना है एनिमल्स को लेने के लिए। तो अब अंदर से व्यू कर लेते हैं और ट्रक को यहाँ चलाते हैं। उसका केबिन काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। और बाकी इसको थोड़ा सा यहाँ पे रखते हैं राइट साइड, क्योंकि बाकी गाड़ियों को भी जगह देनी है निकलने के लिए। और अब यहाँ से शायद पहला लेफ़्ट लेना है मुझे। अ, वैसे तो ये जो मार्केट दिख रही है यही लग रही है मेरे को, यही मार्केट है। तो इधर ही मोड़ लेते हैं एक बार इसको, एक बार शीशे में देख लेते हैं पीछे टच ना हो जाए। हाँ तो निकल गया यहाँ से। तो वैसे तो शायद यही है मार्केट, एक बार देख लेता हूँ मैं यहाँ पे। हाँ यही है मार्केट यहाँ पे। तो ट्रक को मेरे को यहाँ पे कहीं पार्क करना पड़ेगा, तो यहाँ पे शायद सही है, तो यहाँ पार्क कर लिया। और अब देखते हैं। तो अब ठीक है, अब ट्रांसपोर्टेशन फीस बिल्कुल नहीं लग रही। तो अब COW सीधी जो है अपने इस वाले ट्रक में लोड हो जाएगी। तो अभी ये वाली चार COWS ले लेते हैं, इनको बाई कर लेते हैं, और चार ले लेते हैं बड़े वाली, तो चार ये बाई कर ली। और ये होलिस्टिन वाली तो अपने पास हैं। तो अभी क्या करते हैं, अभी दो ये वाली ले लेते हैं, क्योंकि ट्रक में सिर्फ बारह COWS एक बार में जा सकती हैं। तो अभी इसलिए मैं बारह COWS परचेज कर रहा हूँ। दस हो गई और दो ये वाली ले लेते हैं, तो बारह हो जाएंगी। तो बारह COWS हो गई। अब तो अपनी बारह COWS हो गई हैं ट्रक में लोड। और एक बार देख लेते हैं ट्रक में लोड। हाँ ये रही COWS, ये अंदर दिख रही है यहाँ से। बाकी इस ट्रक की बॉडी इतनी रिफ्लेक्टिव है, कुछ ऐसे तो दिख नहीं रहा, ध्यान से देखने पे दिख रहा है। तो ये COWS जो है अंदर लोड हो रखी हैं। एक बार दूसरी साइड से भी ट्राई करते हैं, पीछे से कहीं से तो दिख जाएगा। आ, हाँ ये देखो दूर से दिख रहा है, ये रही COWS सारी अपनी अंदर यहाँ पे। तो अभी अंदर का व्यू कर लेते हैं और थोड़ा सा इसको लंबा मोड़ना पड़ेगा ऐसे करके यहाँ से, तभी मुड़ेगा। इतना लंबा लेके मोड़ते हैं तो इजीली मुड़ जाता है। अब जैसे इजीली मुड़ गया। तो अब फटाफट से चलते हैं FARM पे। तो ये आ गया सामने अपना FARM. और इस ट्रक को चलाना इतना टफ भी नहीं है, मैंने अभी चलाया तो काफ़ी इजीली चल रहा है, बस एक ही छोटी जगहों पे थोड़ा टफ होता है। और भाई इतनी तेज़ क्यों आ रहा है गाड़ी वाला, चलो रुक गया। और बस यहाँ से थोड़ा सा लंबा करके मोड़ना पड़ता है, तो ये मुड़ गया ईजिली। अब बस थोड़ी सी दिक्कत मेरे को लगता है अपने COW BARN में इन COWS को अनलोड करने में होएगी, क्योंकि वहाँ पे जगह थोड़ी सी कम है उस साइड ना। बाकी देखते हैं, अभी तो यहाँ से ईजिली मुड़े जा रहा है हर जगह से। और अभी मेरे को यहाँ से इसको लंबा ऐसे मोड़ के लेके जाना पड़ेगा, बड़े फंस ना जाए बस यहाँ पे। और ये थोड़ा सा टच तो हो गया, नहीं थोड़ा सा यहाँ अटक गया लाइट की वजह से।
हाँ निकल गया निकल गया। अब बाकी यहाँ पे एनिमल्स को अनलोड करने के लिए देखते हैं ट्रक यहाँ चढ़ पाएगा नहीं चढ़ पाएगा, क्योंकि अपना COW BARN थोड़ी सी ऊंचाई पे है। चढ़ तो जाना चाहिए ऐसे यहाँ पे। हाँ चढ़ तो नहीं, फंसेगा, मेरे को लगता है फंसेगा। थोड़ा सा रिवर्स करके तेज़ स्पीड में लेके आते हैं। तो यहाँ तक तो आ गया, शायद अब यहाँ पे तो ऑप्शन आ जाएगी एनिमल्स को अनलोड करने की। नहीं, अभी तो नहीं आ रही, मुझे कोई ट्रेलर लेके जाना पड़ेगा उसके ऊपर। एक काम करता हूँ, ऐसे नहीं होगा, मैं ट्रक को बाहर ले जाता हूँ सामने सीधा और वहाँ से सीधा करके लेके आता हूँ। इस ट्रक में पीछे ट्रेलर में इतना ज़्यादा वेट है और पीछे COWS पे लोड है और ये हल्की सी भी चढ़ाई नहीं चढ़ पा रहा है, तो इसको मेरे को साफ रास्ते से ले आना पड़ेगा बिल्कुल ना। तो थोड़ा रिवर्स करते हैं और यहाँ से करते हैं ट्राई, क्योंकि यहाँ पे थोड़ी चढ़ाई कम है, इधर से चढ़ जाना चाहिए। एक बार बाहर निकल जाएगा, हाँ निकल गया। अब बाहर से थोड़ा सीधा, अरे अटक गया यार यहाँ पे ये। इसको तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, इसके लिए मुझे रास्ता अलग से बनाना पड़ेगा यहाँ पे अपने COW BARN के लिए। और ये तो अटक के ही खड़ा हो गया यहाँ पे। रुक जाओ जाओ, फंस गया ट्रक यहाँ पे। अपना TRACTOR लाना पड़ेगा कोई, एक बड़े वाला TRACTOR है अपने पास ये वाला, तो इससे धक्का मारते हैं इसको तो निकल जाएगा ये। तो इस TRACTOR से इसको थोड़ा धक्का मारें तो तब तो निकल जाना चाहिए। हाँ ये TRACTOR तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, <laughs> ये ऐसे काम के लिए ठीक है, तो निकल तो जाएगा। हाँ निकल, इसने ट्रक को पूरा खिसका दिया, तो इसमें है असली पावर। तो तो एक TRACTOR के पीछे अटैचमेंट भी आती है, जैसे अटैचमेंट को मैं TRACTOR के पीछे लगा के इस वाले ट्रेलर को चला सकता हूँ। तो देखेंगे अगर ये ट्रक इतना पावरफुल नहीं है इस ट्रेलर को खींचने के लिए, तो एक बड़ा पावरफुल वाला TRACTOR ले लेंगे, उसके पीछे वो अटैचमेंट लगा लेंगे, तो उस अटैचमेंट के थ्रू जो ये वाला ट्रेलर है ये TRACTOR से जुड़ जाएगा। तो अभी पहले तो उसको धक्का मारूँ मैं यहाँ पे करके, तो ठीक है ये बस निकाल देगा इसको, और इस TRACTOR से ये निकल तो जाना चाहिए। ओह रुको रुको, थोड़ा तेज स्पीड में ला के फिर धक्का मारते हैं। हाँ बस निकल गया, अब ट्रक निकल गया। अब ट्रक का ट्राई कर लेते हैं। हाँ अब तो निकल गया। अब बाकी इसके अंदर का व्यू यहाँ से दिख रहा है। अब ये रही इसके अंदर की COWS, तो COWS यहाँ खड़ी हुई है। तो अब इस ट्रक को ज़रा आप सीधा लेके चलते हैं। बाकी ये ट्रक में वो थोड़ा सा कम पावरफुल लग रहा है इतने बड़े ट्रेलर को खींचने के लिए। तो अब क्या है, यहाँ से ना इसको सीधा करके लेके चलते हैं इधर की साइड से। ये यहाँ भी नहीं चढ़ पा रहा, यहाँ तक भी अटक गया। अरे यार ये इसका जो है यहाँ पे इसमें पावर काफ़ी ज़्यादा कम है। अब इसको कैसे, इसको एक काम कर, थोड़ा इधर से लेके अब इधर को, अब तो पहुँच जाना चाहिए, अपना फंस जाए बस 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 बस। हाँ पहुँच गया, पहुँच गया, ऑलमोस्ट पहुँच गया। ठीक है, अब आ गई ऑप्शन अपनी COWS को यहाँ पे अनलोड करने की। तो ये यहाँ पे ऑप्शन आ गई है मूव टू हस्बेंड्री वाली। तो अपनी COWS जो है हो गई मूव ये वाली, और बाकी सारी COWS को ये मूव कर देते हैं। तो सारी COWS आ गई अपनी COW BARN के अंदर। और इस ट्रक को तो फिलहाल यहाँ ही छोड़ूँ क्योंकि इसको हटाना भी काफ़ी डिफिकल्ट काम है। तो ये COWS सारी आ गई है यहाँ पे। तो पाँच COW पहले थी, बारह अब लेके आए हैं, सत्रह COWS हो गई हैं।
एक बार देख लेते हैं कैसे। हाँ सही है, सत्रह COWS के लिए काफ़ी है, पैंतालीस COWS तक आ सकती है इस वाले COW BARN के अंदर। बाकी इससे बड़ा COW BARN भी आता है, जिसमें उससे भी ज़्यादा आ सकती हैं। जब ये वाला COW BARN फुल हो जाएगा तब बड़े वाला COW BARN लगाएंगे। और बाकी इनका खाना ला के डालना है अभी, कुछ खाना तो मैंने पहले ला के यहाँ पे डाल दिया था, मतलब जो मैंने घास काटी तो घास ला के मैंने यहाँ पे डाल दी थी। अभी जिसमें थोड़ी सी घास और ला के डाल देते हैं। और बाकी ना घास डालने के लिए मुझे इस वाले ट्रक को यहाँ से हटाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से रास्ता है अपने TRACTOR का बाहर निकलने का। तो इसको देखते हैं, हटा देते हैं यहाँ से। नीचे की साइड स्लोप है तो यहाँ से तो ईजिली हट जाएगा। हाँ स्लोप पे तो उतर गया आराम से, स्लोप पे तो कोई लोड नहीं पड़ने वाला इतना। तो इसको तो यहाँ भी पार्क कर देते हैं, क्योंकि इस वाले ट्रक को ले जाके मेरे को फिर वाटर टैंकर भी लेके आना है, ताकि जो अपने ग्रीन हाउस को जो है पानी दे सकें। बाकी उसको बाद में देखेंगे, फिलहाल अभी अपने COW BARN के लिए खाना वगैरह सब रेडी कर लेते हैं, क्योंकि अभी काफ़ी सारी COWS आ गई हैं और अभी मिल्क भी प्रोड्यूस करना है, ताकि जो है अगली वीडियो में मैं यहाँ पर डेयरी सेटअप कर सकूँ और डेयरी सेटअप करने के बाद उसमें जो है मिल्क से जो है काफ़ी सारी चीज़ें मैं तैयार कर सकूँ। तो अभी पहले घास डाल देते हैं। घास जो मैंने अभी काटी थी अपनी इस वाली मशीन से, उसमें पीछे घास है, उसको ला के यहाँ पे डाल देते हैं COW BARN के अंदर। पहले अटैचमेंट तो मैं ऊपर कर लूँ और ये आगे वाले अटैचमेंट को भी ऊपर कर लेते हैं। तो अभी पहले भी घास डाल रखी है, बाकी ये है तो अभी के लिए सफिशेंट हो जाएगी। बाकी घास डालने के लिए मेरे को यहाँ से इसको अंदर ले जाना पड़ेगा TRACTOR को। तो थोड़ा सीधा कर लेते हैं और सामने यहाँ पे पार्क कर देता हूँ मैं इसको। अब बस यहाँ पे अनलोड कर देते हैं। तो योगी घास यहाँ पे अनलोड और अपनी COWS जो है घास खा रही है, तो इस मशीन को ज़रा बाहर निकाल के सामने पार्क कर देता हूँ। बाकी सारी घास मुझे काटनी है, क्योंकि घास अभी ये देखने में अच्छी भी नहीं लग रही और बाकी अपनी COWS को भी देनी है। तो इसको घास को इस मशीन से काट लेंगे तो अपनी जो है घास भी कट जाएगी, साफ सफाई भी हो जाएगी और अपनी COWS को भी डाल पाएंगे। और बाकी अभी एक बार KHET में देख लेते हैं, मुझे वीट लगाना था तो वर्कर ने शायद काम पूरा कर लिया है। हाँ इसने ये वाला काम पूरा कर लिया है। तो ज़रा इस TRACTOR को तो मैं जाके पार्क कर दूँ। और एक बार TRACTOR की हालत क्या हो गई है, इतना ज़्यादा गंदा हो गया है। CULTIVATOR लगाने पे ये होता है, जब KHET में CULTIVATOR लगाते हैं तो कितना ज़्यादा गंदा हो जाता है। ये TRACTOR तो बिल्कुल एकदम मिट्टी में हो चुका है। एक बार इस TRACTOR को ले जाके पहले साफ़ कर देता हूँ, साफ़ करने के बाद इस TRACTOR को पार्क करता हूँ और वहाँ से SEEDER लेके आते हैं, क्योंकि इस KHET में अभी सीड भी लगाने हैं वीट के। तो यार शाम ने अपने वॉशिंग का, तो एक बार TRACTOR को यहाँ खड़ा करते हैं और पहले TRACTOR को वॉश करते हैं प्रॉपर तरीके से, क्योंकि TRACTOR पे काफ़ी ज़्यादा मिट्टी है। अगर मिट्टी लगी छोड़ दे तो TRACTOR पे जो है जंग वंग लग सकता है। इधर से साफ़ करते हैं एक बार पहले, इधर से ज़्यादा गंदा हो रहा है। और ये मिट्टी जो है अगर काफ़ी टाइम तक साफ़ ना करो तो सूख के काफ़ी ज़्यादा जम जाती है। जैसे अभी ये आगे मिट्टी काफ़ी टाइम से लगी होगी तो ये इतनी ईजिली नहीं हट रही। यहाँ की तो फिर भी ईजिली हट गई है, टायरों की बड़ी ईजिली हट गई है। और थोड़ा सा इस साइड से साफ़ करते हैं और पीछे जो CULTIVATOR लगा हुआ है ना इसको भी साफ़ कर देता हूँ, क्योंकि ये भी जो है गंदा हो जाए हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा मिट्टी लग रही है। वैसे तो मिट्टी में चलता है, गंदा होता ही है, बट क्या है ये काफ़ी टाइम बाद यूज़ में आता है। पहले एक अभी मैंने क्रॉप लगाई है, जब क्रॉप बड़ी हो जाएगी वो हार्वेस्ट हो जाएगी, उसके बाद जब खेतों को दोबारा रेडी करना होगा तब इसकी जरूरत पड़ेगी। और इतने अगर मैं इसमें मिट्टी लगी रहने दूंगा तो इस पर काफ़ी ज़्यादा रस लग जाएगा, तो इसको इसलिए मैं हमेशा साफ़ करके खड़ा करता हूँ। हो गया अपना TRACTOR साफ़। एक बार देख लेते हैं कहीं कोई मिट्टी रह ना गई हो। इधर से तो बिल्कुल साफ़ है, यहाँ से मिट्टी नहीं रही, इधर से थोड़ी सी रह गई है इसके ऊपर ना।
हाँ अब साफ़ हो गया। और यहाँ पे भी साफ़ ही है, यहाँ पे कहीं मिट्टी दिख तो नहीं रही मेरे को, हल्की सी मेरे को यहाँ पे लग रही है, तो साफ़ कर देते हैं। तो TRACTOR हो गया अपना साफ़ बिल्कुल, और अब इसको करते हैं पार्क प्रॉपर तरीके से, और दूसरा TRACTOR ले लेते हैं यहाँ से। तो इस TRACTOR को यहाँ पे अंदर पार्क कर देता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा इधर को करके, हाँ बस यहाँ पे ठीक है। और अभी दूसरा TRACTOR ले लेते हैं, क्योंकि SEEDER के लिए TRACTOR थोड़ा कम पावरफुल है, SEEDER के लिए दूसरा TRACTOR चाहिए, क्योंकि ये है SEEDER, इसलिए वीट मुझे लगाने हैं तो उसके लिए थोड़ा पावरफुल TRACTOR चाहिए होता है। तो भी अपने पास ये वाला TRACTOR है, ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, तो इसको ही ले चलते हैं, इसमें SEEDER लगाते हैं पीछे। और इस TRACTOR से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो गया आज इस TRACTOR की वजह से जो है अपना ट्रक जो है फंसने से बच गया। अगर ये TRACTOR नहीं होता तो बाकी मुझे नहीं लगता कोई और TRACTOR जो मेरे पास है वो ट्रक को ईजिली निकाल पाते, क्योंकि ये तो अपना इलेक्ट्रिक TRACTOR खड़ा है, तो ये तो इतना पावरफुल बिल्कुल भी नहीं है कि ये ट्रक को खिसका सके, इसका तो साइज इतना छोटा है। बाकी जो ये वाला TRACTOR है ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और इसमें डबल टायर लगे हुए हैं, तो इससे भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। तो इससे अभी SEEDER को कर लेते हैं अटैच। तो ये हो गया अपना SEEDER अटैच। और अब जो है KHET में चल के वीट लगाना शुरू करते हैं। और वीट से फ़ायदा हुआ कि वीट मुझे जो है अपने एनिमल्स वगैरह को देने के काम आएगा, और इस वाले वीट को मैं सारे को रखने वाला हूँ, सेल नहीं करने वाला। तो जितना भी पहले प्रोडक्शन कर रहे हैं वो एनिमल्स को फीड करने के लिए रख रहे हैं, ताकि जो एनिमल्स का फीड है वो जो मार्केट से ना परचेस करना पड़े, क्योंकि मार्केट से परचेस करने में काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, तो अपना प्रॉफिट कम हो जाता है उससे। बाकी यहाँ पे करते हैं स्टार्ट। और पहले अगर मैं सीड चूज़ कर लूँ तो अभी इसने शोरगुम चूज़ किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे वीट चूज़ कर लेता हूँ। तो ये वीट चूज़ कर लिया, बाकी अब इसको स्टार्ट कर देते हैं। बाकी अभी कुछ पत्थर हैं, ये जो पत्थर कुछ यहाँ पड़े हुए हैं तो ये मुझे उठाने थे, वैसे मैंने उठाया ही नहीं, कोई बात नहीं, इनको अभी वीट पे इतना फ़र्क नहीं पड़ता इन थोड़े बहुत पत्थरों से, तो वीट की प्रोडक्शन पे कोई इशू नहीं पड़ने वाला। तो अभी इसको यहाँ पे सीड सही तरीके से लगा रहा है ये, तो ये मैंने अपना वर्कर असाइन कर रखा है, तो इसको लगा देते हैं, ये यहाँ पे लगा लेगा। बाकी अपने ये काफ़ी सारे ग्रीन हाउस से स्टार्ट हो चुके हैं, और बाकी सबको स्टार्ट करने के लिए क्या है, टैंकर लाना पड़ेगा, टैंकर में खट्टा पानी भर के लेके आएंगे और उसके बाद इन ग्रीन हाउस में डाल देंगे। बाकी अपनी COWS वगैरह यहाँ पे आएगी हैं, तो इनका भी जल्दी से मिल्क प्रोड्यूस होना शुरू हो ही जाएगा। और वैसे भी शाम हो गई है, थोड़ी देर में रात होने वाली है, और मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी लाइटें भी लगाई हैं जो मैंने दिखाई नहीं थी, तो ये वाली लाइट्स मैंने यहाँ पे लगा दी है, क्योंकि FARM पे यहाँ पे प्रॉपर रोशनी रहनी चाहिए। तो ये वाली स्ट्रीट लाइट लगा दी है, यहाँ पे लगा दिया, ये लगा दिया, सामने वो लाइट है, ताकि जो अपनी मुर्गे मुर्गियाँ वगैरह यहाँ पे प्रॉपर लाइट रहे। और बाकी मैंने गेट के पास भी दो तीन लाइट लगाई है, तो अभी थोड़ा अंधेरा हो जाएगा तो उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि मैंने काफ़ी सारी लाइटें लगाई हैं। और वहाँ पे सामने तो मैंने एक बीच में बड़ी वाली लाइट लगाई रखी है, तो वो सामने जो ऊपर बड़े वाली लाइट दिख रही है उससे तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रोशनी हो जाती है। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं जाके एक बार अभी अपना टैंकर भी ले ही आऊँ। तो अभी एक बार चलते हैं, ट्रक के पीछे से ट्रेलर हटा देता हूँ और टैंकर भी ले ही आते हैं, ताकि अपने जो है ग्रीन हाउस भी सारे स्टार्ट हो सके। तो अभी क्या है, अभी इस ट्रेलर को मेरे को पार्क करना पड़ेगा सही जगह पे। तो एक काम करता हूँ, इसको पहले बाहर निकालूँ यहाँ से, तो इधर से बाहर निकाल लेते हैं, या फिर मैं इसको इधर भी पार्क कर सकता हूँ यहीं पे। तो पहले तो ये पेड़ में अटक गया यहाँ पे, तो थोड़ा सा इधर करके एक मिनट थोड़ा इधर कर लेते हैं। तो इसको मैं इधर ही पार्क कर देता हूँ, उधर जगह भी है। तो अभी क्या है, इसको यहीं खड़ा कर देते हैं। तो बाद में ईजी रहेगा यहीं से इसको अटैच करना। तो अभी ट्रक जो है अपना हो गया फ्री वहाँ से, और ये KHET में लगा रहा मैं ट्रक घुसा दिया यहाँ पे। तो कोई नहीं, थोड़े से टायरों के निशान हुए हैं। और अभी जो है चलते हैं एक बार शॉप पे, और शॉप पे अपना टैंकर खड़ा हुआ है, वो लीज पे तो मैंने ले ही लिया है, उसको अटैच करके ले आते हैं। तो यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे इसको अटैच कर लेते हैं। और अभी अंधेरा भी हो गया है ऑलमोस्ट, और अंधेरे में तो अपना टैंकर कुछ ज़्यादा ही चमक रहा है। तो मैं ट्रक की लाइटें ऑन करूँ पहले तो। ट्रक की लाइटें हाँ ठीक है, इतनी पावरफुल भी नहीं है, तो अपने TRACTOR की लाइट इससे ज़्यादा पावरफुल है। और एक बार अंदर से देख लेते हैं, अंदर से तो बस लाइट ज़्यादा दूर तक नहीं जा रही, थोड़ा पास तक ही आ रहा है। तो मतलब ट्रक के हिसाब से ठीक है, बट अगर वैसे रात को ड्राइव करने के हिसाब से लाइट काफ़ी ज़्यादा कम है इसकी। और अभी अपना FARM सामने आ गया है, और एक तो ये टैंकर इतना बड़ा है, अब इसके लिए मुझे रास्ता भी देखना पड़ेगा। तो अपनी लाइटें भी ऑन हो चुकी है, वो मैंने जो लाइटें लगाई हैं सामने वो दिख रही हैं, और एक लाइट इधर है, और सामने वो अपनी जो स्ट्रीट लाइट्स लगाई हैं मैंने वो रही। और जब से मेन चीज़ तो क्या है, एक मैं दिखाता हूँ, जो मैं लाइटें लगाई हैं, तो ये वाली लाइट है, ये वाली लाइटें जो है मैंने यहाँ पे अपने घर में एंट्री के लिए लगाई हैं। तो अभी मैंने सिर्फ ये यहाँ तक लगाई हैं, और ये लाइटें काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। तो ये लाइटें मुझे अभी यहाँ पे भी लगानी है, और यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि अंदर की साइड अपने गार्डन में भी यहाँ पे भी लगा दूँ। और अभी तो काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो रहा है, मैं भी अपनी लाइट ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे भी लाइटें मैं लगा सकता हूँ। तो अभी देखेंगे यहाँ की लाइटें भी लगाएंगे। और बाकी अभी अंधेरा हो गया है, और अंधेरे में मुझे नहीं लग रहा है ये टैंकर जो है मैं ईजिली वहाँ ग्रीन हाउस तक ले जा सकता हूँ, क्योंकि अभी यहाँ पे जगह काफ़ी कम है। इधर अपना CHICKEN कूप लगा हुआ है, इधर जगह लिमिटेड है, और इसको मोड़ने में काफ़ी दिक्कत आने वाली है। तो इसको जो है दिन में वहाँ पे लेके जाऊँगा ग्रीन हाउस के पास, और वहाँ पे पानी देंगे। तो फिर अभी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।